प्राण प्रतिष्टा क्रूब लक्षमे दिनाग 21-23-24 को भवे सजावट दो अयुद्या से लाइट टेली कास्ट का भी समय 12 वजे से आठी का आयुजन दिखाया जाएगा दिनाग 22 तारिक को दुपेर एक बजे से शाम पाँच वजे तक बेठाल कर प्रशादी का आयुजन चार शाम पाँच वजे से ग्यारा बजे तक भजन संदियावाद 56 भोग लगाए जा रहे हैं आता हा आपसे निवेदर है कि दिनाग 22 को कालेकरम में आप सेहवागी बने निवेदर व्यपारीगड एवं रामभक्त राजामंडी बज्जार आगरा एवं श्री रामनिवास जी लिली गोयर गौरब विक्रम सिंग अशोग भाई पवन यादव राजिश पाशद बौब बबलू चौहान मुकुल अगरबाल माइकल गडेची सुमित अमित बंटी भाई मोहित आदी परीचे के साथ आपके जो प्रीजवार्टा इस जो आपके दो ब्रापाई गड़ रामबार आज प्रीजवांड वरुंतर आगरा वासियों को देने के लिए रखी गई है इक्कीस वाईश तेरीज को तीन दिन भद्ब्य तरीजी से स्यावड होगी इसमें की मुक्य काईगरम बाईश तारीक को होंगे पाइस तारीक को सबसे पहले तो बारे वजे एक लाइब टेलीकाश्ट का हरुद्दा नगरी से जो प्रोगाम चल लेगा वो लाइब टेलीकाश्ट लेटी दोहारा दखा रहे जाएगा पिर उसके बाद दो वजे से पांच वजे तक का बेटाल का खाने का प्रोगाम दखा हएं बढ़ें शेकर वर्योब्लीक के लिए और उसके बाद वांच से साथ पांच से रातर यह वजे तक का बर्जन संघ्या रगी है योगि ये भार के कलाका हमारे हमने बलाए हैं जैसे कि गौले से राजु जयपरिया है कान्तों से रितीका हैं गौले जिप और बाल कलाका भी बलाए हैं उसके बाद 56 जो कि के एक स्याय आ रहे हैं राय बंडी बजाय में और राम बक्तों से अपिल है कि जार से ज़्यादा आगरावासियों से अपिल है जो कि राय बंडी बजाय की बब्पय और सोगा ने परिसादी करें क्या सी रहा हूँ मेरा नाम तो परिजिदी है मेरा नाम रामनेर स्कार्टोर है तोड़के राया मंडी मुक्त बजार कमेटी का में अत्यच्छू सबसे पहले मीडिया को मैं धन्नवात देता हूं यहां के अमुल अपना समय दिया और हमारा फचार प्रसाड़ करने की आने बढ़ाया आज के कार प्राण प्रतिष्टा का उसमें देशी घीजा बोजन करीब हैरा आज़ा आज़े का परसाद रखा और उसके बाद पांच बजे से संद्या का कारकर में जो क्यारा वजी तक चलेगा बैसापन भूग लगा जैशिर्या में अशोग जस्वानी नाक्टिन मार्केट राये मं जैसा कि मेरे निली भाई ने और रामनेवाजी ने आपको बताया प्रोग्राम के बारे में वैसा ही रहेगा और यह सजावट जो है भवे सजावट है हमारे मार्केट में और मैंने समझता हूं कि शैद आगरा में दूसरा कहीं ऐसा इतना सजावट भारी सजावट आपको देखने को मिलेगी तो मैं सभी से यह निवेदन करूँगा कि ज्यादा सजावट का आनंद लें धन्यवाद